अभियान फाउंडिशन और जिला रेड क्रॉस उसाइटी द्वारा हैविटेट कलब में रगदान शिविर का आयोजन रगदान शिविर में 64 रगदाताओं ने किया रगदान रगदान से बड़ा कोई दान नहीं होता हम सभी ये संकल्ब करें कि हमारे आजपास किसी भी इनसान की रगद के अभाव में जान ना जाए गुरुवारकू हैबिटेट कलब में रड़ क्रॉस के पूर्व सचिव सुभाश वशिष्ट के स्वग्य पुत्र आशिश वशिष्ट की पुन्यतिति के अवसर पर रगदान शिविर का आयोजन अभियान फाउंडिशन वेल लॉइंस कलब त्वारा जिला रड़ क्रॉस सुसाइटी और सिवल अस्टाल के सही हुक्से किया गया शिविर में 64 रगदाताओं ने रगदान किया मानव रगद ऐसा है कि जिसका किसी फेक्ट्री में निर्मान नहीं हो सकता ये इनसान के द्वारा दान करने से ही प्राप्त होता है और रगदान के ततकाल बाद शरीर में उसकी पूर्ती हो जाती है किसी की जान बचाना ही सबसे बड़ा पुन्य का कारी होता है रगदान के जरीए हम इस पुन्य के भागिदार बन सकते हैं रेड क्रॉस सचेव सुभाषवशिश ने कहा कि बर्शो तक जिला रेड क्रॉस सचेव रहने और विभिन गतिवीदियों से जुड़े रहने के बाद उनकी ये कोशिश रहते है कि हमारे आज पास किसी को जरूर पढ़ने पर रख्त की कमी ना हो उन्होंने वहां मुझूद परते एक व्यक्ति से आहवान किया कि वो समय समय पर रख्तान आवश करें इस दोरान सभी को आशिरवाद देते हुए श्रीशरी एक हजार आठ स्वामी दयानन सरवस्वती ने भी सभी से अधिक से अधिक संख्या में रख्तान करने और दूसरों को प्रेड़ करने को आहवान किया इस दोरान फाउंडिशन के सलसाफक विरेंदर तून ने कहा कि रख्तान समय के जरूरत है और हम सभी की नैटिक जिम्यदारी भी बनती है ऐसे में सभी रख्तान कर इस महादान की पुन्यके भागिदार बन सकते हैं जो आज केम्प लगाया गया किस उपलक्ष में लगाया गया है मैं सुभाश बशिस्ट सेक्रेटरी रेड क्रॉस से रिटायर हुआ हूँ लगबग 40 वर्स की सिवा के बाद 2009 में दुरगटना में मेरे बेटे का निजन हो गया था और उसके बाद से ही हर वर्ष 27 दिसंबर क हो ये कैम्प रेड क्रॉस के मेरी जो दूसरी संस्था है अभियान फार्मडेशन अप्लाइंस लगब सबके सहयोग से ये कैम्प परसाल किया जाता है मेरा इस कैम्प के पीछे एक ही उद्देश्य है कि जहां कहीं भी हम हैं उसके आसपास किसी भी वज़ा से किसी भी व्य ली जाए कि उसको रख्त नहीं मिला यहीं एक उद्देश्य है और जिसकी सेवा जहां भी जिस भी माद्यम से हो सके इसी बात को लिए ज़कर हर वर्च ये कैम्प किया जाता है इसके अलावा बहुत सारी संस्थाएं हैं सालवर में कैम्प करती रहती है तो जहां जिसके भ हमारे आदरनी है सुभास वसिष्ट जी के बेटे सुर गया आसीस वसिष्ट की पुन्यतिति के आउसर पए रख्तदान शीविर का युजिन किया गया है जिसमें लाइन्स कलब सोनिपत और अभियान फांडेशन मुक्रूप से सहयोगी हैं और इस रख्तदान शीविर के मा जादसे में घायल हो जाते हैं या इनने किसी ऑपरेशन के दोरान रख्त के आउसिकता पड़ती है तो उन लोगों की जो जुरूरते हम पूरी कर सके और अधिक से अधिक रख्तदान सीविर का आयोजिन करना चाहिए और मैं यह बताना चाहूंगा कि अभियान फांडेशन पिछले साथ वर्ष में 47 बलट डोनेशन के इंप आयोजिन कर चुकी है और आज हमारा यह 48 वा रख्तान सीविर है और इसी मुहीम को लगातार जारी अभियान फांडेशन रखी में मैं अने अंदर बुटानी सेक्टर 14 रहने वाला हूं मेरे मेडिकर स्टोर है मैं डेली बर देत रहता हूं डेली का मला यह नहीं रोज नहीं हर तीन मेने बाद चार मेने बाद 105 बर दे चुका हूं आज 106 बार दिया है मुझे बड़ी खुशी होती है और मैं बहुत जान बचेगी फायदा होगा दन्यवाद